हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अंकित मिश्रा और आप देख रहे हैं आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो जेनेटिक्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करता है और उस टॉपिक का नाम है बार बॉडी। सेक्स डिटर्मिनेशन जब हम लोग टॉपिक के बारे में पढ़ते हैं तो नॉर्मली सेक्स डिटर्मिनेशन में हम बता देते हैं कि अगर एक्स एक्स टाइप का है तो मेल है, एक्स वाई टाइप का है तो फीमेल है। बर्ड्स के केस की बात कर लेते हैं या फिर हम किसी अदर एनिमल्स की बात कर लेते हैं तो उनके सेक्स डिटर्मिनेशन को हम लोग सिंपली पढ़ लेते हैं। लेकिन उसी में छिपा हुआ एक और टॉपिक होता है जिसको कि हम लोग कहते हैं बार बॉडी। अब ये जो बार बॉडी होती है ये जेनेटिक्स में अगर आप इसको पढ़ोगे, आप पहली बार पढ़ रहे हो तो आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकता है। अगर अभी तक आपने जेनेटिक्स में इनके बारे में बहुत डिटेल में नहीं पढ़ा है, नहीं जानते हो, तो थोड़ी मोड़ी कंफ्यूजन आपके दिमाग में आएगी कि अच्छा ऐसा भी होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग इसके बारे में एक्सप्लेन नहीं किए होते हैं या फिर नहीं जानते हैं, तो उनके लिए थोड़ा सा जेनेटिक्स में दिक्कत कर सकता है। अदरवाइज आप इस पूरे वीडियो को देखिए अच्छे से, आपको ये वीडियो पूरी तरह से समझ में आ जाएगा और बार बॉडी को लेकर के आपकी कंफ्यूजन पूरी तरह से खत्म हो जाएँगी। तो अगर मैं बार बॉडी की बात करूं तो आप नॉर्मली जब मैं कहता हूं कि फीमेल की बात करता हूं तो आपको इमेजिनेशन में आता है कि भाई दो क्रोमोसोम एक्स एक्स वो हमारे जो है न्यूक्लियस के अंदर पड़े हुए हैं। पर एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था मुरे एल बार और एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था इजी बर्ट्राम। इन्होंने क्या किया था कि सबसे पहले कैट की जो ब्रेन सेल थी उससे जो है इन्होंने उसके न्यूक्लियाई में देखा तो इनको दिखाई दिया कि क्रोमोसोम के साथ में एक डार्क स्ट्रेनिंग स्ट्रक्चर दिखाई दिया उस न्यूक्लियाई के अंदर। और जब इन्होंने देखा 1940 में तो इस चीज को वो बता नहीं पाए, ठीक है, मतलब कि उसको कोई नाम नहीं दे पाए, बस इन्होंने बता दिया कि भाई वो कोई डार्क बैंड वहां पे हमें देखने को मिल रही है। उसके बाद क्या हुआ कि जब देखा गया और ज्यादा डिस्कवरी हुई तो देखा गया कि ये जो डार्क बैंड या डार्क स्ट्रक्चर है या डार्क स्ट्रेनिंग स्पॉट है, ये डार्क स्टेनिंग जो स्पॉट है ये केवल और केवल फीमेल बॉडी में या फीमेल के सेल में देखने को मिल रही है, मेल के सेल में ये हमें देखने को नहीं मिल रही है। अब बात सामने आया जब उसके बाद क्या हुआ, they thought the spot was tightly condense. इन्होंने बताया कि दे थॉट, इन्होंने सोचा कि the spot was tightly condensed X chromosome, ठीक है। अब इन्होंने जो देखा, इन्होंने बताया कि ये जो हमें दिखाई दे रहा है ये हमारे नॉर्मल क्रोमोसोम से भी ज्यादा इन्हें कंडेंस और टाइटली पैक्ड दिखाई दे रहा था, जिसको इन्होंने बार बॉडी का नाम देने वाले थे, मतलब जो दूसरे साइंटिस्टों ने दिया, लेकिन इन्होंने देखा कि ये जो हमारा एक्स क्रोमोसोम से भी ज्यादा टाइटली और पैक्ड दिखाई दे रहा था। कि इन्होंने देखा कैनेडियन साइंटिस्ट एल बार और इजी बर्ट्राम ने। उसके बाद क्या हुआ कि जब इसके ऊपर और ज्यादा रिसर्चें हुई तो उसके बाद इनका नाम जो है बार बॉडी रखा गया। और ये जो बार बॉडी होती है ये क्या दिखाती है, सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं। ओके, इतनी बात समझ में आ गई ना, न्यूक्लियस के अंदर होती है हमारी बार बॉडी। अब जानते हैं कि आखिर ये जो बार बॉडी है ये होती क्या है। तो बार बॉडी जो होती है, यहां पे लिखा हुआ है कि Barr body, Barr body represent the inactive, the inactive X chromosome, ठीक है। Barr body represent inactive X chromosome, मतलब बेसिकली हमारी जो Barr body है वो कुछ और नहीं, वो हमारी एक्स क्रोमोसोम ही होती है। हमारे फीमेल के अंदर हम जब भी देखते हैं तो उसके अंदर नॉर्मल फीमेल के अंदर हमें दो एक्स क्रोमोसोम देखने को मिलते हैं। और अगर कोई फीमेल है उसके एक सेल के अंदर दो एक्स क्रोमोसोम हैं जो कि सेक्स डिटरमाइन कर रहे हैं, वो एक्स क्रोमोसोम में से एक जो एक्स क्रोमोसोम होता है वो बार बॉडी होता है, मतलब वो इनएक्टिव होता है। समझ रहे हो कि नहीं? मतलब कि अगर हमारे किसी न्यूक्लियस के अंदर दो एक्स क्रोमोसोम हैं तो उसमें से जो एक एक्स क्रोमोसोम होगा वो इनएक्टिव होगा। क्या होगा? इनएक्टिव होगा। अब ये जो इनएक्टिव क्रोमोसोम है ये जरूरी नहीं होता कि केवल यही वाला हो, वो ये भी हो सकता है, वो ये भी हो सकता है, मतलब वो रैंडमली कोई भी हो सकता है, इससे कोई भी डिपेंड नहीं पड़ता। लेकिन एक एक्स क्रोमोसोम इनएक्टिव होगा ही होगा। तो ये चीज ही कहलाती है, उसी एक्स क्रोमोसोम को हम कहते हैं बार बॉडी। तो बार बॉडी का मतलब क्या होता है? Inactive X chromosome and are normally found only in female. और ये बेसिकली हमें फीमेल के अंदर ही देखने को मिलता है, मतलब ऐसे इंडिविजुअल के अंदर ही ये देखने को मिलेगा जिसके अंदर दो एक्स क्रोमोसोम से ज्यादा हो या फिर दो एक्स क्रोमोसोम हो। लेकिन अगर एक एक्स क्रोमोसोम ही है तो उसमें बार बॉडी नहीं होती है। इस बात को नोट कर लीजिए कि किसी भी फीमेल के बॉडी के अंदर अगर न्यूक्लियस में दो एक्स क्रोमोसोम है, जैसा कि होता है, फीमेल है तो दो एक्स होगा ही होगा, तो उसके अंदर हम लोग अगर उसकी बात, बर्ड्स की बात को छोड़ दें तो, क्योंकि उसके अंदर हमें जेड जीरो या फिर आपने एक्स जीरो देखा है, तो अगर किसी में एक्स जीरो है, फीमेल हेटेरोगैमेटी है, तो उसमें जो बार बॉडी है वो नहीं होगी। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो समझ में आया कि दो एक्स क्रोमोसोम में एक एक्स क्रोमोसोम क्या होता है, इनएक्टिव होता है। ये चीज देखने को मिला किसके अंदर, फीमेल सोमैटिक सेल के अंदर। अब आगे चलते हैं। अब उसके बाद क्या हुआ कि यहां पे बताया कि जो हमारे मैरी लियोन थे, the mary lyon hypothesis दिया, इन्होंने क्या दिया, एक हाइपोथेसिस दिया। उस हाइपोथेसिस में इन्होंने बताया, जो डेफिनेशन बताई वो क्या बताई, इन्होंने बताया कि condensation of X chromosome mechanism for inactivating the gene on chromosome. Mary Lyon ने जो हाइपोथेसिस दी, एक मैकेनिज्म दिया, उसी के बारे में हम लोग आगे बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा उस मैकेनिज्म के बारे में कि आखिर ये जो एक एक्स क्रोमोसोम इनएक्टिव हो रहा है वो इनएक्टिव क्यों और कैसे होता है, उसी के बारे में हम लोग डिटेल से जानेंगे। फिर जो क्वेश्चंस आपसे हर दफे एग्जाम में पूछे जाते हैं उन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या चीज दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है name inactive X chromosome on Barr body. कहते हैं कि नेम्ड बताना है कि inactive X chromosome a Barr body जो है वो इस चीज का जो बार बॉडी जो नाम दिया वो हमारे बेसिकली यहीं से आया। तो अब इस चीज को हम आगे डिस्क्राइब करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है mechanism of X chromosome inactivation. तो मैकेनिज्म की बात करते हैं कि किस तरीके से हमारा एक्स क्रोमोसोम इनएक्टिव किया जाता है। अब आप सभी जानते हो कि क्रोमोसोम में एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जिसको कि हम लोग कहते हैं सेंट्रोमियर। क्या कहते हैं? सेंट्रोमियर कहते हैं, जो बिल्कुल सेंटर में होता है मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम में। और उसके बाद उसी के नीचे नियर, थोड़े से दूर पे, मतलब नियर, नीचे ऊपर नहीं, नियर, उसके पास में ही एक एरिया होता है, एक एरिया होता है जहां पे जीन होता है जिसको कि हम लोग कहते हैं एक्स आई सी कंट्रोल यूनिट या फिर एक्स आई सी कहते हैं। यहां पे जो जीन होता है यही मेन जीन होता है जो कि हमारे क्रोमोसोम को इनएक्टिव करता है, ठीक है ना। तो यही चीज हमें ध्यान में रखना है कि इसी रीजन में हमें वो जीन देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि a region of X chromosome near centromere called the X inactivation centre. यहीं पे वो जीन मौजूद होते हैं जो हमारे क्रोमोसोम को इनएक्टिव करेंगे, मतलब बार बॉडी में कन्वर्ट करेंगे। Is the control unit. यहाँ पे बहुत सारे जीन होते हैं, कंटेंट 12 जीन। टोटल जो जीन है वो यहाँ पे कितने होते हैं? 12 जीन होते हैं। 7 जीन कोड फॉर प्रोटीन, जिसमें 7 जीन आपके प्रोटीन बनाते हैं और 5 जीन जो है वो अनट्रांसलेटेड आरएनए बनाने का काम करते हैं। अब भैया अनट्रांसलेटेड आरएनए प्रोटीन आप सब जानते हो कैसे बनती है। अनट्रांसलेटेड आरएनए जो है वो बेसिकली हमारा ऐसा आरएनए होता है जो कि मतलब एक तरीके से जिनकी आगे जाकर के प्रोटीन नहीं बनी या जिनकी प्रोटीन नहीं बनी रहती है, ठीक है ना। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, अनट्रांसलेटेड। ओके, अब आगे ध्यान देते हैं। यहां पे अब आपके सामने देखिए क्या होता है इस रीजन पे। देखिए इस रीजन पे बेसिकली दो ही चीज जो है वो पाई जाती है। एक होती एक्स I S T, जिसको हम लोग एक दूसरा नाम देते हैं एग्जिस्ट, ठीक है, एग्जिट नाम देते, एग्जिस्ट नाम देते हैं। तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे, इसका प्रोनाउंसिएशन एग्जिस्ट होता है। तो अगर ये हमारा एग्जिस्ट है तो हम कहते हैं कि एग्जिस्ट होने पे जो हमारा क्रोमोसोम है वो इनएक्टिव हो जाएगा और टी सिक्स होने पे हमारा क्रोमोसोम एक्टिव हो रहेगा। क्या रहेगा? एक्टिव रहेगा। मतलब अगर किसी में टी सिक्स जो है वो प्रेजेंट है, मतलब टी सिक्स ज्यादा प्रेजेंट तो दोनों होते हैं, मतलब अगर किसी में टी सिक्स का कंसंट्रेशन ज्यादा है, अगर इसका एक्टिवेशन हो रहा है टी सिक्स का, तो हम कहेंगे कि ये क्रोमोसोम एक्टिव रहेगा, लेकिन मतलब एक्स क्रोमोसोम रहेगा, बार बॉडी नहीं बनेगी। अगर यहाँ पे एक्स I S T है तो हम कहेंगे कि बार बॉडी बनेगी। अब बात ये होती है कि ये जो आपको जो जीन एक्टिवेशन दिखाई दे रहा है ये दो फैक्टर पे डिपेंड करता है। अब वो दो फैक्टर का नाम होता है, एक फैक्टर का नाम होता है एक्स ए और एक फैक्टर का नाम होता है एक्स आई। अब दोनों के क्या-क्या काम है इसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं। समझ में आया मेरी बात? तो अगर एक्स I S T हुआ तो जीन हमारी एक्टिवेट होगी, जो हमारा ये उस, और इस जीन का क्या काम है? इस जीन का काम है कि क्रोमोसोम को बार बॉडी मतलब इनएक्टिवेट कर देना। ठीक, क्लियर? अब कैसे इनएक्टिवेट करेगी उसकी भी मैकेनिज्म है, लेकिन पहले बस इतना जानना है कि एक्स I S T जो है वो बार बॉडी को या क्रोमोसोम को, बार बॉडी नहीं क्रोमोसोम क्या कर देगी, इनएक्टिवेट कर देगी, ठीक, और then converted into Barr body. लेकिन अगर वहां पे टी सिक्स है तो वो इनएक्टिव नहीं होगा। अब यहां पे देखिए, this region contain two genes actively involve in activating X chromosome. दो जीन इंपॉर्टेंट यहां पे होती हैं, वो कौन सी दो जीन है? एक आपको बता दिया टी एक्स एग्जिस्ट बता दिया जो एक्स इनएक्टिव स्पेसिफिक ट्रांसक्रिप्ट है, और एक आपको टी सिक्स बता दिया। क्या बता दिया? टी सिक्स बता दिया। अब यहां पे जो हमारा एक्स आई आपको दिखाई दे रहा है, जो यहां पे अगर एक्स आई जीन रहा, यहां पे इस पोजीशन पे अगर एक्स आई जीन एक्टिवेट होता है या फिर ये अपना फंक्शन करता है, तो ये क्या करेगा कि एग्जिस्ट एक्सप्रेशन करने लगेगा, मतलब एग्जिस्ट का एक्सप्रेशन करने लगेगा, और अगर इसने एग्जिस्ट का एक्सप्रेशन कर दिया तो ये क्रोमोसोम इनएक्टिव हो जाएगा। अगर और देखिए यहां पे जब ये अपना फंक्शन करेगा तो एग्जिस्ट का बढ़ जाएगा, मतलब एग्जिस्ट का एक्सप्रेशन होगा, लेकिन टी सिक्स का इनहिबिशन हो जाएगा। तो यहां पे समझ में आया ना, ये दोनों जो होते हैं एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक होते हैं। एंटागोनिस्टिक क्या मतलब, एक काम करेगा तो दूसरा वाला रुकेगा, वो दूसरे का फिर प्रभाव खत्म हो जाएगा। उसी तरह अगर यहां पे एक्स ए एक्टिवेट हो गया तो वो भैया जो एग्जिस्ट है उसके एक्सप्रेशन को घटा देगा और टी सिक्स के एक्सप्रेशन बढ़ा देगा, मतलब क्रोमोसोम एक्टिव रहेगा। ठीक, तो जो क्रोमोसोम एक्टिव रहता है उसमें टी सिक्स का एक्टिवेशन रहता है, और जो इनएक्टिव हो जाता है बार बॉडी जैसा वो हो जाता है एग्जिस्ट। ठीक है, समझ में आ गई इतनी बात। अब आगे डिस्कस करते हैं। अब यहां पे देखिए, कहते हैं कि जो हमारा एग्जिस्ट जीन है, जो कैसे करता है काम, कैसे इनएक्टिव कैसे कर रहा है, इसको समझते हैं। तो कहते हैं कि जो हमारा एग्जिस्ट होता है, जो हमारा एग्जिस्ट जीन होता है, जिसको हम लोग एग्जिस्ट प्रोनाउंस करते हैं, इनकोड करता है लार्ज आरएनए मॉलिक्यूल को। ये यहां पे लार्ज आरएनए मॉलिक्यूल को इनकोड करता है, समझ लो मेरी बात। और साथ में coat X I from the X I C near the centromere outward X chromosome. और जब हमारा एक्स आई क्रोमोसोम जो है वो उसका एक्सप्रेशन करता है एग्जिस्ट का, तो क्या होता है कि यही जो एक्स आई होता है वो हमारे डीएनए को हाई लेवल ऑफ मिथाइलेशन, मतलब इसी डीएनए में मिथाइलेशन बढ़ जाता है, और चारों तरफ यहां पे आपको जो आपको मेथिल ग्रुप है वो बाउंडेड दिख रहे होंगे। तो यहां पे क्या करता है, जो एक्सआई है वो मिथाइलेशन को बढ़ा देता है और उसको बढ़ाने के बाद ये क्रोमोसोम को लॉक कर देता है। कहते हैं कि लॉक द क्रोमोसोम, ये क्रोमोसोम को क्या कर देता है, लॉक कर देता है। अगर ये क्रोमोसोम को लॉक कर देगा तो ये बताओ इसका डीएनए कभी फिर डीकंडेंस हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। और यही चीज होता है कि जो हमारा क्रोमोसोम है वो इनएक्टिव स्टेट में चला जाता है। कहां चला जाता है? इनएक्टिव स्टेट में चला जाता है। बात समझ में आ गई ना? तो अगर एक्सआई का कंसंट्रेशन बढ़ता है तो जो हमारा डीएनए है उसके अंदर, उसके अंदर क्या होता है कि जो ये प्रॉपरली हमारा जो एरिया है पूरा डीएनए का, ये मेथाइले क्रोमोसोम का वो मेथाइलेटेड हो जाता है, वहाँ पे हर जगह मेथिल ग्रुप ऐड हो जाता है और इस तरीके से हमारा क्रोमोसोम जो है वो लॉक हो जाता है और यहाँ पे जीन की साइलेंसिंग भी हो जाती है। तो इतनी प्रोसेस होती है Barr-Body बनने की। बात समझ में आई? अगर हमारा एक्साई जीन जो है वो प्रेजेंट रहा तो वो चूंकि इतना मेथाइलेटेड कर देता है, इतने मेथिल ग्रुप वहां पे जुड़ जाते हैं, ऑलरेडी क्रोमोसोम कंडेंस रहता है, तो इसीलिए वो हमें डार्क स्ट्रेन के रूप में दिखाई देते हैं। इतनी बात सबको समझ में आ गई। क्या फैक्टर आपको मिला? अगर जो है एक्स ए जीन एक्टिवेट कर रहा है किसको, टी सिक्स को, तो उसका एक्सप्रेशन कर रहा है, तो इस कंडीशन में क्रोमोसोम एक्टिव रहेगा। लेकिन अगर एक्स आई आ गया और वो एग्जिस्ट जीन को जो है वो एक्सप्रेशन कर रहा है, तो वो क्या करेगा, क्रोमोसोम को इनएक्टिव कर देगा, मतलब एक एक्स क्रोमोसोम इनएक्टिव हो जाता है। अब ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए क्या होता है कि जो हमारा क्रोमोसोम होता है, एक एक्स क्रोमोसोम है, दूसरा एक्स वाई है दूसरी तरफ, मान लीजिए मेल में, तो इस इक्वालिटी को मेंटेन करने में भी ये काफी ज्यादा हेल्पफुल होते हैं, इसीलिए ऐसा हमें सेल के अंदर देखने को मिलता है। और इसका नॉर्मल बॉडी के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। ऐसा नहीं कि Barr-Body बन गई तो आपको कोई कैरेक्टर या कोई फंक्शन नहीं आएगा। एक एक्स क्रोमोसोम अपने आप को सर्वाइव करने के लिए इनफ है। और ऐसा केस हमने किसमें देख लिया, फीमेल के अंदर देखते हैं, एनिमल के अंदर आपको नहीं दिखता है, दिखता है ना कि बर्ड के अंदर देख लो, या फिर आप जैसे बात किए थे ना कि अगर किसी में एक्स जीरो है और वो फीमेल है तो क्या उसके अंदर वो कैरेक्टर नहीं होता है? बिल्कुल होता है, हंड्रेड परसेंट वो फर्टाइल होता है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है। इसी चीज को हम लोग सेक्स डिटर्मिनेशन में समझते हैं कि एक एक्स क्रोमोसोम से भी हमारा काम चल जाता है। समझ में आ गई मेरी बात? और ये जो इनएक्टिव हो रहा है ये केवल लिमिटेड टाइम के लिए नहीं होता है, ये हमारा लाइफ टाइम रहेगा। अगर इनएक्टिव हुआ है, Barr-Body बनी है, तो वो लाइफ टाइम के लिए रहती है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यही एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ कहते हैं कि मान लीजिए कि अगर कोई वुमेन है, उसके अंदर मान लो कि 47 क्रोमोसोम आ गया, सिंड्रोम वाला केस, आपने सिंड्रोम पढ़ा हुआ है, सिंड्रोम में आप क्या पढ़ते हो, 47 पढ़ते हो। 47 में आप क्या कहते हो, आप कहते हो कि अगर आप यही कहते हो ना, 47 के केस आप दो देखते हो, एक आप एक्स एक्स वाई वाला केस देखते हो, क्या देखते हो, एक्स एक्स वाई वाला केस देखते हो, तो उस वाले केस को हम लोग बोलते हैं कि उसमें हमारी एक ही Barr-Body बनेगी, ठीक है ना, समझ रहे हो मेरी बात। तो यहां पे कहते हैं कि यहां पे आप अगर मान लो कि किसी को ट्रिपल एक्स, यहां पे गलती से कोई ऐसा क्रोमोसोम चला आया जिसमें क्या हो जाए हमारा ट्रिपल एक्स हो जाए, मतलब 46 से कितना हो जाए 47 हो जाए, कितना हो जाए 47 हो जाए। तो इस केस में क्या होता है कि दो एक्स क्रोमोसोम बनेंगी बार बॉडी और एक एक्स क्रोमोसोम हमारा क्या होगा, नॉर्मल होगा। तो देखिए दो ब्लैक कलर का दिख रहा है, तो ये दो क्या होंगी बार बॉडी। तो कभी अगर आपसे बोले क्वेश्चन में दे कि अगर कोई फीमेल है वो एक्स एक्स ट्रिपल एक्स है तो उसमें कितनी बार बॉडी बनेगी, तो आप कहेंगे उसमें हमारी दो बार बॉडी बनेगी। क्लियर, समझ में आ गया इतनी बात। नेक्स्ट उसके बाद अगर हम बात करते हैं, उसके बाद यहाँ पे देखिए अगर किसी में 48 आया और उस 48 का कॉम्बिनेशन ये है ट्रिपल एक्स और वाई है, एक्स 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 वाई है, मतलब तो भी इसमें दो ही एक्स में बनेगा, मतलब आपको एक एक्स छोड़ देना है, बाकी जितने आपके एक्स हैं वो सब बार बॉडी बनाएंगे। ठीक, तो इसमें भी एक एक्स आप छोड़ देंगे तो दो बार बॉडी बन जाएगी। बात क्लियर है? तो यही चीज यहां पे कह रहे हैं कि यहां पे आपको कितनी बार बॉडी दिखेंगी, दो बार बॉडी दिखेंगी। दूसरे केस में कहते हैं कि अगर हमारा मान लो एक्स एक्स वाई आ जाए तो यहां पे भाई हमको एक एक्स तो बचाना है ना, तो एक एक्स हमारा बच जाएगा तो एक बार बॉडी बनेगी, एक एक्स बच जाएगा और एक बार बॉडी बन जाएगी, तो इसीलिए हमें इसमें एक ही बार बॉडी दिखाई दे रही है। अब एक सिंड्रोम होता है जिसमें हमारा क्या होता है, जिसको आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि कौन सिंड्रोम होता है, ये कौन सा सिंड्रोम होता है, आप इसको बताएंगे इस केस को। तो यहां पे है एक्स एक्स वाई, तो आप जो है हमें बताइए कि इसमें कितने बार बॉडी होंगे, एक बार बॉडी होगा, क्योंकि एक एक्स क्रोमोसोम तो सर्वाइव करने के लिए चाहिए ही इसको, और बदले में आपका एक जो है वो बार बॉडी बना लेता है। उसके केस दूसरा देखिए, अब यहां पे अगर आपको एक भी ना दिया रहे और नॉर्मल केस आपसे पूछ लेता है या फिर मोनोसोमी का केस पूछ लेता है, तो वहां पे कोई भी बार बॉडी नहीं होती है। तो यहां पे देखिए अगर कोई इंडिविजुअल एक्स जीरो है, यहां पे एक्सो लिखा हो एक्स जीरो है, तो इस केस में नो बार बॉडी, वहां कोई बार बॉडी नहीं होगी। अगर वहां पे एक्स वाई है तो भी बार बॉडी नहीं होगी, अगर एक्स एक्स है तो एक बार बॉडी हो जाएगी, एक्स एक्स है तो एक बार बॉडी हो जाएगी, लेकिन अगर एक्स वाई है और एक एक्स है तो वहां पे बार बॉडी नहीं होगी। तो इस तरह के आपसे सवाल पूछे जाते हैं। बाकी यहां पे कई एग्जाम्पल आपके सामने रखे गए हैं। पहला कहता है कि अगर किसी के पास 46 है, नॉर्मल केस है, ये नॉर्मल वुमेन है, तो उसके अंदर एक बार बॉडी होती है। ठीक, इस तरह से भी क्वेश्चन बोल देते हैं, तो ये वाला ऑप्शन आपका रहेगा। उसके बाद कहते हैं अगर मान लो किसी में 45 एक्स है, तो भैया फोटो 45 मतलब एक एक्स ऑलरेडी चला गया, अगर मैं इसको इनएक्टिव कर दूंगा तो एकदम खत्म हो जाएगा, बॉडी ही नहीं बनेगी, तो भैया वो भी जो है 45 में कोई बार बॉडी नहीं बनती है, नो बार बॉडी फॉर्मेशन। अगर कोई एक्स एक्स वाई है तो भैया एक, एक एक्स सर्वाइव करने के लिए चाहिए, बाकी अब इसमें दो बार बॉडी बनेंगी और इसमें कितनी बन जाएंगी, तीन बार बॉडी बन जाएंगी। देखो यहां पे फोर एक्स है तो यहां पे तीन बार बॉडी, मतलब बस आपको अगर क्वेश्चन में दिया रहे जितना एक्स उसमें एक कम कर देना, बार बॉडी आपकी आ जाएगी। ठीक, समझ गए। अब फैक्ट आपका देखो, इससे आपको क्या रिजल्ट मिला। कहते हैं कि अगर जो है जो हमारे एग्जिस्ट है और टी सिक्स जीन है, द एग्जिस्ट जीन जो होता है only gene which express from X I, जो एक्स आई एक्सप्रेस करता है but not from the X A, लेकिन एक्स ए से फॉर्म नहीं होता है। तो मतलब एक्स आई है तो एग्जिट जीन एक्सप्रेस होगा, एक्स ए जीन से उसका कोई लेना देना नहीं। और अगर एक्स ए है तो वो हमारा टी सिक्स जीन को एक्टिवेट करेगा और हमारा डीएनए भी, क्रोमोसोम भी एक्टिव रहेगा। कहते हैं कि जो एक्स क्रोमोसोम होता है नॉर्मल वाला, उसके अंदर एग्जिस्ट जीन लैक होता है, नहीं पाया जाता है, कैनॉट बी इनएक्टिवेटेड, इसलिए वो इनएक्टिवेट नहीं होता है। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा Barr-Body का, और सिंपल वीडियो था, आपका एक क्वेश्चन बहुत ही आराम से इससे हो जाएगा। Thank you very much.